हाय फ्रेंड्स, आज हम हमारे यूजर्स के जो कमेंट्स हैं उसको आंसर करने वाले हैं जो हमारे यूट्यूब वीडियोस पे क्या इंस्टाग्राम वीडियोस पे आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है लवली से। हाय सर, मुझे टू वीक से बहुत ज़्यादा Hair Fall हो रहा है और इस टू वीक में मेरी बाल बहुत पतले हो गए हैं, प्लीज़ बताइए क्या कर सकते हैं। मेरे बाल झड़ते नहीं थे लेकिन अब बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। सो, इस टाइप का जो Hair Loss होता है उसको हम Telogen Effluvium कहते हैं। जो शॉर्ट टर्म ड्यूरेशन का बहुत इंक्रीज्ड Hair Fall होता है उसे Telogen Effluvium कहते हैं। ये जो हमें कॉमनली पता है male pattern Hair Loss, उससे अलग टाइप का Hair Loss होता है और ये शॉर्ट टर्म का Hair Loss यूजुअली कुछ physiological stress, lifestyle changes, diseases इसकी वजह से होता है। इवन आप अगर हार्ड डाइट कर रहे हो, crash diets कोई कर रहे हो तो इसकी वजह से हो सकता है। सो डिपेंडिंग आपको क्या रीज़न की वजह से ये Hair Loss हो रहा है और ये फाइंड आउट करना बहुत ज़रूरी होता है, उसको करेक्ट करना इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कोई crash diets कर रहे हैं तो ऑफकोर्स वो अवॉइड करना है। प्रोटीन्स कम हो जाते हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कम हो जाता है बॉडी में और बॉडी स्ट्रेस को रिस्पॉन्स के हिसाब से आपका Hair Loss शुरू होता है। अगर आपको प्रीवियसली पिछले कुछ महीनों में अगर कोई बीमारी हुई हो, typhoid, cholera या जैसे कोविड में हमने बहुत केसेस देखे Telogen Effluvium के, सो अगर ये हुआ हो तो उस टाइम में हमारा बॉडी हेयर को निग्लेक्ट करता है और हमारे बॉडी बाकी बॉडी को रिपेयर करने में बहुत कंसंट्रेट करता है, इसलिए भी Hair Fall हमें देखा जा सकता है। सो, इस टाइप के केसेस में वाटर चेंजेस बहुत लोगों को एक्सपीरियंस होता है कि मैं सिटी चेंज कर रहा हूँ तो मुझे सडनली Hair Fall स्टार्ट हो रहा है। सो अगर hard water आप जिस एरिया में शिफ्ट हो गए हो उस एरिया में hard water है तो हेयर स्ट्रैंड जो है वो बहुत बार वीक हो सकता है और वो आपको Hair Fall लग सकता है। सो ये सब चीज़ें एनालाइज करना, डायग्नोज करना कि क्यों आपका Hair Fall हो रहा है वो बहुत ज़रूरी है। आप आपके डर्मेटोलॉजिस्ट को जब मिलेंगे तब आपका जो हिस्ट्री है वो आपको पूछा जाएगा, अकॉर्डिंगली फिर आपको क्या ज़रूरत है, किस ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, वो देख के आपको हेल्प किया जा सकता है। आई होप आपको ये हेल्पफुल हुआ हो। Thank you and have a nice day.